कन्हान नदी के रायवाड़ी रेत घाट से रेत चुराने के दौरान अचानक खेकरा नाला बाँध का पानी छोड़े जाने से रेती चोरी में लिप्त करीब 10 ट्रक, तीन पोकलेन मशीनें व दो दर्जन के करीब लोग नदी के तट पर ही फंस गए। ज्ञात हो कि फरवरी माह में सावनेर तहसील के नौ रेत घाटों की नीलामी प्रक्रिया हुई थी, जिसमें रायवाड़ी घाट का भी समावेश था। 10 जून के बाद नदी से रेत उत्खनन पूरी तरह बंद हो जाना चाहिए था। इसके बावजूद भी रेत माफिया यहाँ के अधिकारियों को मैनेज कर नदी से बड़े पैमाने में रेत का उत्खनन कर रहे हैं।
स्थानीय प्रशासन हमेशा ही नदी से रेत का उत्खनन होने की बात को नकारता आया है, लेकिन प्रकृति मैनेज नहीं होती, वह अपने साथ हो रही ज्यादती का बदला एक दिन लेती ही है। ऐसा ही एक वाकया आज सावनेर तहसील के अंतर्गत आने वाले महाराष्ट्र मध्य प्रदेश की सीमा पर शुरू रायवाड़ी रेत घाट के सामने आया है। इस नदी से रोजाना तीन पोकलेन मशीनें व दो नाव की सहायता से सैकड़ों ट्रक रेत का अवैध उत्खनन किया जाता है। ऊपरी क्षेत्र में जारी भारी बारिश की वजह से नदी नाले उफान पर है, जिससे तहसील के सभी बाँध पूरी तरह से भर गए हैं। जान हानि न हो इसलिए सिंचाई विभाग द्वारा समय समय पर बांधों का पानी नदियों में छोड़ा जा रहा है। मंगलवार की शाम चार बजे के करीब खेकरा नाला बाँध में पानी लगातार बढ़ने से अधिकारियों ने पानी कन्हान नदी में छोड़ने का निर्णय लिया। सिंचाई विभाग के इस निर्णय से रायवाड़ी घाट संचालक अनभिज्ञ होने से उनका रेत उत्खनन का कार्य शुरू ही था। बाँध का पानी अचानक नदी में आ जाने से बाढ़ सदृश स्थिति में निर्माण होगी। बाँध से झूठे पानी से नदी में ट्रकों की आवाजाही के लिए बनाया गया रैंप बह गया, जिससे ट्रकों व मशीनों को नदी से जैसे तैसे नदी के तट पर पहुँचाया गया, लेकिन उन्हें घाट से बाहर निकालना संभव नहीं हो सका, जिससे उक्त ट्रक, पोकलेन मशीनें व करीब दो दर्जन व्यक्ति वहीं फंस गए। मध्य प्रदेश में भारी बारिश होने पर नदी का जलस्तर और बढ़ सकता है, जिससे इन साहित्यों के साथ साथ जनहानि की संभावना को भी नकारा नहीं जा सकता। रेत तस्करी में लिप्त सावनेर के रेत माफिया कन्हान नदी का जलस्तर उतरने के बाद ही वाहनों व उनमें फंसे व्यक्तियों को निकालने का प्रयास शुरू करेंगे। खबर लिखे जाने तक प्रशासन इस घटना से अनभिज्ञ था, जिससे प्रशासन की ओर से कोई भी अधिकारी घटना का जायजा लेने नहीं पहुँचा था। BCN news के लिए कन्हान से रोहित मानवटकर की रिपोर्ट।